आज हम Indian Ayurvedic Doctor के माध्यम से Modern Physiology के टॉपिक्स को शुरू करने जा रहे हैं, जिसकी लेक्चर सीरीज़ में हम Physiology के सभी मॉडर्न टॉपिक्स को सिलेबस वाइज कवर करने की कोशिश करेंगे। उसी संदर्भ में आज हमारा जो टॉपिक है वो है homeostasis. Homeostasis के बारे में हमें आज जानना है कि homeostasis का क्या अर्थ है। जब हम शरीर के आंतरिक वातावरण को मेंटेन रखते हैं, उसका रख रखाव रखते हैं, तो उसे homeostasis कहा जाता है। Homeostasis क्यों जरूरी है? Homeostasis क्यों जरूरी है? ताकि शरीर एक ही अवस्था में निरंतर चलता रहे। जैसे मैं आपको उदाहरण देता हूं कि कनाडा में तापमान नॉर्मली जो है वो माइनस ट्वेंटी थ्री डिग्री रहता है, लेकिन बॉडी का temperature plus thirty seven degree centigrade नहीं होता। इस अवस्था को मेंटेन करना, बाहरी वातावरण से शरीर के आंतरिक वातावरण का एक संतुलन बनाए रखना ही क्या कहलाता है? Homeostasis. Homeostasis. अब इस homeostasis को मेंटेन करने में हमारे शरीर के जितने भी सिस्टम हैं वो सारे काम करते हैं। और homeostasis सिर्फ एक तापमान को मेंटेन करना ही नहीं होता है, हर एक प्रतिक्रिया है। चाहे आप रेस्पिरेटरी सिस्टम ले लीजिए कि श्वसन संस्थान में जो है ऑक्सीजन शरीर के अंदर जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आती है, उन अवस्थाओं में भी नॉर्मल जितनी ऑक्सीजन को अंदर जाना चाहिए, जितनी मात्रा में ऑक्सीजन को अंदर जाना चाहिए वह जाती है, और उतनी ही मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड बाहर भी आती है। यह भी क्या है? शरीर के आभ्यंतर वातावरण को मेंटेन करना, रख रखाव रखना। Physiological maintenance of internal environment of body, आंतरिक वातावरण को मेंटेन करना। Each body system try to regulate internal environment. शरीर का हर एक सिस्टम जो है वो homeostasis को मेंटेन करता है।
उसके अपने homeostasis को। ऐसा नहीं है कि रेस्पिरेटरी सिस्टम या श्वसन संस्थान की जो बात है कि वो ब्रेन को भी रेगुलेट कर लेगा, कि ब्रेन के आभ्यंतरिक वातावरण को वो मेंटेन करेगा, ऐसा नहीं है। हर एक सिस्टम अपनी अपनी ड्यूटीज़ को पूरा करते हैं, करते हुए homeostasis को मेंटेन करते हैं। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है? सबसे ज़्यादा ज़रूरी रहता है फीडबैक मैकेनिज्म। अगर हम एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो जो इसकी कार्य प्रणाली है, homeostasis काम कैसे करता है, उसके नियम बनाए हैं, वह नियम homeostasis का मैकेनिज्म कहलाते हैं। दो प्रकार के होते हैं, एक पॉजिटिव फीडबैक मैकेनिज्म और दूसरा negative feedback mechanism. Positive feedback mechanism क्या होगा? जैसे मान लीजिए हमें कहीं चोट लगती है, ठीक है, उस अवस्था में कि इतने एरिया में जो है इंजरी हो गई है, कोई चोट लग गई है, वहां पर सबसे पहली प्राथमिकता क्या होगी कि आने वाले ब्लड को रोका जाए। दोनों तरफ से जो एक ब्लड चल रहा है, जो सर्कुलेशन चल रहा है, उसे रोका जाए। इससे क्या होगा कि बंदे की डेथ नहीं होती है। हेमरेज या रक्तस्राव जितना कम होगा, डेथ के चांसेस उतने ही कम हो जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, रिपेयर, इस एरिया की रिपेयर शुरू हो जाती है, ठीक है जी। तो यहाँ रिपेयर में क्या होगा कि ये जो चीज़ें टूटी हैं उन्हें फिर से बनाना है, ठीक है। उसके लिए क्या चाहिए होगा हमें, फाइब्रिन, फाइबर्स मतलब तंतु, ठीक है, तो तंतुओं की आवश्यकता होगी। यह तंतु कैसे बनते हैं? जैसे ही चोट लगी तो ब्रेन को मैसेज आता है कि भैया आप जो है प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर, ये कोई केमिकल है कि इसका निर्माण प्रारंभ कर दीजिए। ये प्रोथ्रोम्बिन क्या करेगा, प्रोथ्रोम्बिन एक्टिवेटर क्या करेगा, प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में कन्वर्ट कर देता है। इससे क्या होगा कि जो खून का थक्का बनना है, क्लॉट बनना है जो यहाँ पर, वो क्लॉट बन जाता है, खून रुक जाता है। ये क्या है, positive feedback mechanism, positive feedback mechanism. इसी प्रकार से नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म क्या है? नेगेटिव फीडबैक मैकेनिज्म में एक हार्मोन है हमारे जिसका नाम है TSH, thyroid stimulating hormone. Thyroid stimulating hormone क्या करते हैं कि थायराइड हार्मोन को स्टिमुलेट या उत्तेजना देने का कार्य करते हैं।
उत्तेजना मतलब प्रेरित करेंगे कि टी थ्री और टी फोर का सिक्रीशन लगातार चलता रहे। परंतु यदि टीएसएच का लेवल बढ़ जाता है, टीएसएच का लेवल बढ़ जाता है तो टी थ्री टी फोर का लेवल कम होने लगता है। यह क्या है? नेगेटिव फीडबैक। ब्रेन को दोबारा संदेश जाता है कि यहां पर मात्रा बहुत ज्यादा हो गई है, इसलिए आप जो है वो टीएसएच को कम कीजिए। ठीक है, तो ये टीएसएच का लेवल कम होना क्या कहलाएगा? Negative feedback mechanism. हर एक सिस्टम का अपना रोल है, जैसा हमने पहले भी बात की, मैं उसी बात पर दोबारा आता हूं। क्या कार्य रहा रेस्पिरेटरी सिस्टम से हम देखते हैं। रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या करेगा? पीएच को करने का काम करता है। ब्लड जो है वो ना हो, ज़्यादा बेसिक ना हो, जो इसका नॉर्मल पीएच है 7.4 वह मेंटेन रहे। ठीक है, दूसरा जो सप्लाई है ऑक्सीजन की सेल्स के लिए, ऑक्सीजन की सप्लाई को मेंटेन करे। इसी प्रकार से डाइजेस्टिव सिस्टम का काम क्या है कि नॉर्मली जो fatty acid, amino acid, carbohydrates, ये सब चीज़ें हैं, इनका संपूर्ण रूप से पाचन करे, साथ ही साथ हर एक सेल को उसकी सप्लाई करे। देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, न्यूट्रिएंट्स जैसे कार्बोहाइड्रेट है, फैटी एसिड है, अमीनो एसिड है, इन सब चीज़ों का एब्जॉर्प्शन होना और सेल को उसकी सप्लाई प्रदान करना, यह कार्य किसका है? डाइजेस्टिव सिस्टम का। एंडोक्राइन सिस्टम है, हार्मोन्स हैं हमारे, तो हार्मोन्स का नॉर्मल रेगुलेशन चलते रहना, चाहे इंसुलिन है, एसीटीएच है, पीटीएच है, मतलब पैराथायराइड हार्मोन है या थायराइड हार्मोन है। उसके बाद मस्कुलर सिस्टम और स्किन, ये क्या करते हैं? शरीर के तापमान को मेंटेन करते हैं, शरीर के तापमान को। कौन? स्किन जो है हमारी, त्वचा जो है, और मसल्स या मांसपेशियां जो। और शरीर को मोटिलिटी मतलब मोशन या चलन प्रोवाइड कराती हैं अगेंस्ट एडवर्स सराउंडिंग्स। कितनी भी घातक परिस्थिति हो, कितनी भी ठंड हो, कितनी भी गर्मी पड़ती हो, तो स्किन या त्वचा जो है वो आंतरिक जितने भी हमारे ऑर्गन्स हैं, इंटरनल ऑर्गन्स हैं, उनको बचाती है। ठीक है, उसके बाद दूसरे जैसे सिस्टम है, स्केलेटल सिस्टम है, अस्थि वह संस्थान, ये शरीर को एक ढांचा प्रोवाइड करता है। किडनियां हैं हमारी जो एक्सक्रीटरी सिस्टम के अंतर्गत आती हैं, वह भी पीएच को मेंटेन करती है, तापमान को मेंटेन करती है। मेटाबॉलिक एंड प्रोडक्ट जितने हैं, जिन एंड प्रोडक्ट मतलब संपूर्ण पाचन के बाद जो चीज़ें बच गई हैं वहां पर, जिनका उत्सर्जन होना है, जो विषैले पदार्थ हैं, उनको यूरिन के माध्यम से बाहर करती है। सर्कुलेटरी सिस्टम है हमारा, हार्ट और ब्लड वेसल्स हैं, वो क्या करते हैं, ट्रांसपोर्टेशन का काम करते हैं। जितने भी न्यूट्रिएंट्स पा-, जो पाचक तत्व हैं, कार्बोहाइड्रेट है, प्रोटीन है, फैट है, इन सबको हर एक कोशिका तक पहुंचाने का कार्य जो है वो सर्कुलेटरी सिस्टम करता है। तंत्रिका तंत्र है, तो तंत्रिका तंत्र क्या करेगा, sensory system detects the state of body, यह शरीर की अवस्था के बारे में बताता है, वर्तमान में शरीर की क्या अवस्था है, चाहे हमें चलना है, उठना है, बैठना है, किसी चीज़ के प्रति प्रतिक्रिया हमें जाहिर करनी है, तो ये कौन काम करेगा, nervous system. CNS uses sensory information, ये ज्ञान, सेंसरी इंफॉर्मेशन मतलब ज्ञानवर्धक जो भी चीज़ें हैं या ज्ञान के लिए जो भी चीज़ें हैं, ज्ञानेंद्रियां जो हैं हमारी, उनके लिए अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स जाहिर करता है। ठीक है, अप्रोप्रिएट रिस्पॉन्स का अर्थ क्या होगा, जैसे कोई चीज़ देखनी है तो वो हमें ब्रेन के माध्यम से ही पता चलता है कि भैया उठिए, देखिए ना इसे, इसे देखना है, तो ये तंत्रिका तंत्र का कार्य रहेगा। इसमें हमारी वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री दोनों मूवमेंट्स जो हैं, ऐच्छिक और अनैच्छिक, दोनों ही क्रियाएं जो हैं वो सीएनएस के द्वारा पूरी होती हैं। और क्या है, यह हॉर्मोन्स को भी रेगुलेट करेगा, क्योंकि ब्रेन तो क्या है, मास्टर है, हर प्रकार के काम करने में वह सक्षम है। तो जितने भी हॉर्मोन्स हैं हमारी बॉडी में, इनके बारे में हम विशेष चर्चा करेंगे। एक पूरा टॉपिक है हमारा एंडोक्राइन सिस्टम, उस लेक्चर में हम इस बारे में बात करेंगे। इस प्रकार से homeostasis के बारे में हमें जानना चाहिए।